विदेशी मूल की रूबी मेयर्स यानी सुलोचना को भारतीय सिनेमा की पहली फीमेल सुपरस्टार का दर्जा मिला था। खूबसूरत दिखने वाली, अदाओं से भरपूर और बोल्डनेस में सबसे आगे। इनसे पहले कुछ महिलाएँ फ़िल्मों में आई तो ज़रूर, लेकिन रूबी अपने हुनर से भारत की पहली फीमेल सुपरस्टार बनी। ये उस दौर की बात है जब भारत में मूक फ़िल्में ही बना करती थीं। फ़िल्मों में ना डायलॉग होते थे, ना ही गाने, लेकिन जो भी बड़े पर्दे पर रूबी को देखता वो देखता ही रह जाता था। क्रेज ऐसा था कि जहाँ बड़े बड़े अभिनेता महज सौ रुपये फ़ीस लिया करते थे, रूबी हर फ़िल्म के पाँच हज़ार रुपये लेती थी। उस समय महाराष्ट्र के गवर्नर की सैलरी भी इनसे बेहद कम थी। 1925 में फ़िल्मों में कदम रखने वाली सुलोचना ने करीब पैंसठ साल के फिल्मी करियर में 107 से ज़्यादा फ़िल्मों में अभिनय किया। जब साउंड फ़िल्मों का दौर आया तो हिंदी में कमज़ोर ब्रिटिश मूल की रूबी को दरकिनार कर दिया गया। एक साल का ब्रेक लेकर रूबी ने हिंदी में महारत हासिल की और दमदार कमबैक किया। खुद की प्रोडक्शन कंपनी रूबी पिक शुरू की और हाईएस्ट पेड एक्ट्रेस बन गई। जिसने देखा, देखता ही रह गया। 1907 में रूबी मेयर्स का जन्म पुणे, महाराष्ट्र में हुआ था। खर्च उठाने के लिए रूबी एक टेलीफोन ऑपरेटर की मामूली नौकरी किया करती थी। टाइपिंग स्पीड में इनका कोई मुकाबला नहीं था और खूबसूरती ऐसी कि हमेशा आकर्षण का केंद्र रही। यही कोहिनूर फ़िल्म कंपनी के मोहन भवनानी की इन पर नज़र पड़ी। मोहन ने तुरंत पूछ लिया, सिनेमा में काम करोगी? लेकिन जवाब में इनकार मिला। पहली फ़िल्म के बाद रूबी मेयर्स से बनी सुलोचना। उस दौर में एक्टिंग को महिलाओं के लिए बेहद असभ्य पेशा समझा जाता था। रूबी की खूबसूरती के कायल हो चुके मोहन भवनानी ने जिद पकड़ ली और आखिरकार वो राज़ी हो गईं। हालाँकि इन्हें अभिनय का कोई अनुभव नहीं था। ये मूक फ़िल्मों का दौर था जब फ़िल्मों में न डायलॉग्स होते थे, ना ही साउंड। रूबी ने 1925 की फ़िल्म वीर बाला से अभिनय शुरू किया। फ़िल्म में इन्हें मिस रूबी क्रेडिट मिला, लेकिन इसके बाद रूबी सुलोचना बन गई। भवनानी के डायरेक्शन में बनी फ़िल्मों ने सुलोचना को स्टार बना दिया। लेकिन कुछ फ़िल्मों के बाद सुलोचना ने कोहिनूर कंपनी छोड़कर इंपीरियल फ़िल्म कंपनी ज्वाइन कर ली। इस कंपनी के साथ सुलोचना ने करीब सैंतीस फ़िल्में की। इनमें से typist girl, Balidan, wild cat of Bombay खूब पॉपुलर रहीं। उन्नीस सौ अट्ठाईस उनतीस के बीच रिलीज़ हुई फ़िल्मों माधुरी, अनारकली और इंदिरा बीए ने सुलोचना को कामयाब एक्ट्रेस का दर्जा हासिल करवा दिया। उस जमाने में जहाँ अभिनेता साइकिल से सेट पर आया करते थे, सुलोचना सेवरले और रॉयल्स रॉयस जैसी लग्जरी गाड़ियों से आती थीं। भारतीय महिलाओं के लिए प्रेरणा बनी सुलोचना। पर्दे में रहने वाली महिलाओं के लिए सुलोचना एक प्रेरणा बन गई। इन्होंने फ़िल्मों में स्विमिंग की, हॉर्स राइडिंग और स्टंट करने में भी पीछे नहीं रहीं। किसिंग सीन से मचा हंगामा। हीर रांझा फ़िल्म में सुलोचना ने को स्टार डी बिलिमोरिया के साथ किसिंग सीन दिया तो खूब हल्ला हुआ। सुलोचना देखते ही देखते मूक फ़िल्मों की सेक्स सिंबल बन गई। रील के अलावा असल ज़िंदगी में भी सुलोचना बोल्डनेस से लोगों का ध्यान खींच लेती थी।
बोलती फ़िल्मों का जमाना आया तो पीछे रह गईं। रूबी बेहद कामयाब थी, लेकिन जब पहली बोलती फ़िल्म आलम आरा आई तो मेकर्स ने इनकी जगह जुबैदा को कास्ट कर लिया। कारण था रूबी का हिंदी में कच्चा होना और जुबैदा को हिंदी उर्दू की जानकारी होना। सुलोचना को ये बर्दाश्त नहीं था। उन्होंने समय के साथ चलने के लिए फ़िल्मों में एक साल का ब्रेक लिया और हिंदी सीखने लगी। इसी बीच सुलोचना की सभी मूक फ़िल्मों को साउंड के साथ दोबारा बनाया गया। वीर बाला की फ़िल्म माय मैन नाम से बनी। वहीं माधुरी, अनारकली, इंदिरा बीए ने फिर बॉक्स ऑफ़िस पर गहरी छाप छोड़ी। नई एक्ट्रेस नूरजहां, खुर्शीद, सुरैया के आने से सुलोचना की पॉपुलैरिटी कम हो गई। खुद के महँगे शौक को पूरा करने के लिए सुलोचना इसके लिए राज़ी हो गई। देखते ही देखते साइड रोल मिलना भी बंद हुए तो सुलोचना एक्स्ट्रा बनकर काम करने लगी। एक समय ऐसा भी आया जब सुलोचना को इंडस्ट्री में काम मिलना बंद हो गया। आर्थिक तंगी का दौर शुरू हुआ, लेकिन इन्होंने कभी किसी के आगे हाथ नहीं फैलाए। पहली फीमेल सुपरस्टार से सुलोचना एक जूनियर आर्टिस्ट बन गई। सुलोचना के पास काम तो नहीं था, लेकिन इंडस्ट्री ने उन्हें भरपूर सम्मान दिया। उन्नीस सौ तिहत्तर में सुलोचना को भारतीय सिनेमा में दिए योगदान के लिए फ़िल्म जगत के सबसे सम्मानित दादा साहब फाल्के अवार्ड से नवाजा गया। सुलोचना लोगों की नज़रों से दूर होने लगी। आखिरकार 10 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरासी में गुमनाम ज़िंदगी जी रही सुलोचना दुनिया छोड़ गईं।